इंडिया गठबंधन में आगरा लोकसभा सीट से सुरेश चंद कर्दम को प्रत्याशी बनाया गया है। सुरेश चंद्र कर्दम ने शुक्रवार को घटिया आजम खां क्षेत्र में वरिष्ठ कांग्रेसियों से शिष्टाचार मुलाकात की।
इंडिया गठबंधन ने आगरा लोकसभा सीट से सुरेश चंद कर्दम को प्रत्याशी बनाया है। सुरेश चंद कर्दम ने शुक्रवार को घटिया आजम खां क्षेत्र में वरिष्ठ कांग्रेसियों से शिष्टाचार मुलाकात की। इस दौरान उन्होंने लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर कांग्रेस नेताओं से चर्चा की।
ये तो शिष्टाचार की मीटिंग है, वैसे ही आपसे मिलने आए थे और दौरा शुरू हो गया हमारा। हमें गठबंधन को जिताना है। जनता त्राहि कर रही है। इंडिया की पोजीशन बहुत ही ख़राब है, इसलिए हमें दोनों सीट सिटी की और ग्रामीण दोनों निकालनी है और हम जीतेंगे।
गठबंधन के प्रत्याशी भाई सुरेश कर्दम जी और एक साफ छवि के प्रत्याशी हैं और कांग्रेस के लोगों ने भी एक गठबंधन के धर्म को लेकर संकल्प किया है। परिणाम जो भी होगा, लेकिन हम पूरी मुस्तैद से, पूरी तैयारी के साथ, आज जो जनता का हाल है, त्रस्त है और लोकतंत्र एक तरह से खतरा पैदा हो रहा है, तो हम लोगों को अपनी अपनी जिम्मेदारी वास्तव में ईमानदारी के साथ सपा के लोगों को, कांग्रेस के लोगों को एकीकरण कर कर ये प्रत्याशी को जिताने के लिए हर मोहल्ले, गली, लोगों के बीच में जाकर ये प्रयास करेंगे कि हमारा प्रत्याशी जीत की तरफ बढ़े और यही हमारा सबसे बड़ा संकल्प है कि हम अपने धर्म का पालन करें। जय।
घटिया क्षेत्र में कांग्रेस नेताओं के साथ इंडिया गठबंधन प्रत्याशी के साथ बैठक में मौजूद वरिष्ठ कांग्रेस नेता भारत भूषण गप्पी ने कहा कि सात मई को ताजनगरी में लोकसभा चुनाव में मतदान होना है। इंडिया गठबंधन प्रत्याशी सुरेश चंद कर्दम एक साफ सुथरी छवि के प्रत्याशी हैं। उनसे कांग्रेस और सपा को काफी उम्मीद है।
मीटिंग नहीं है, आज हम लोगों की एक आपसी बैठक समझ लो और मुलाकात समझ लो। वैसे तो जनता के बीच में हमारे प्रत्याशी हमेशा रहे समाजवादी और कांग्रेस गठबंधन के, लेकिन एक शिष्टाचार आपस में हम भेंट कर रहे हैं और समय भी कम है और गर्मियों का टाइम है, हमें कम टाइम मिलेगा, तो हम सोच रहे हैं कि जैसे आज ही मुलाकात के बाद सब दौरे शुरू हो गए और कांग्रेस के जितने भी लोग हैं बढ़ चढ़ के बिल्कुल हिस्सा लेंगे और चाहे वो समाजवादी पार्टी की तरफ से आएँ, लेकिन हम कांग्रेस का प्रत्याशी लेके चल रहे हैं इन्हें और एक एक गली एक एक आदमी से टच करके चले।
ये आज हमारे बीच में आगरा के जो प्रत्याशी हैं कर्दम साहब, आज मौजूद हैं। हम लोगों में एक मंत्रणा हो रही है कि चुनाव को किस तरीके से लड़ा जाए, उसकी प्लानिंग हो रही है। और हमारे साथ कर्दम साहब की खासियत ये है कि ये पहले एक चुनाव लड़ चुके हैं, नए प्रत्याशी नहीं हैं, इनको अनुभव है। इनके अनुभव और कार्यकर्ताओं की मेहनत इनको विजय दिलाएगी, ये मेरा विश्वास है।
सुरेश चंद कर्दम सन 2000 में बसपा से मेयर का चुनाव लड़ चुके हैं। वह हर दिन पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ क्षेत्र में मतदाताओं से जनसंपर्क कर रहे हैं। SEA NEWS के लिए अजय बहादुर की रिपोर्ट।
Agra के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल SEA NEWS के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।